हेलो फ्रेंट्स दिस इस में गार्गय और आप देख रहे हैं श्रेश्ट भारत हेमा मालनी की बेटी इशा देवल एक बार फिर सुर्खियों में चाने लगी है एक्ट्रेस इशा देवल पिछले कुछ वच से अपने तलाग की खबरों की वज़े से चर्चा में चाही हुई थी वज़े थी इशा का तलाग इशा और भारत ने अपने 11 साल के शादी को एक जटके में खत्म कर दिया जिसके बाद पापा धर्मेंद्र काफी दुखी थे कि अब मेरे बेटी का क्या होगा बन लगता है अब पापा धर्मेंद्री थी चिंता होने वाली है दूर क्योंकि इशा के जिंदगी में एंट्री ले ली है एक नए मिस्ट्री मैन ने दरसल भारत से अलग होने के बाद ही इशा अकेली हो गई थी लेकिन लाइफ में नए दोस्त की एंट्री के बाद इशा थोड़ी बदली-बदली सी नजर आ रही है इशा और भारत की लव मैरेज का 11 साल बाद दा एंड हो गया और कपल ने स्टेट्मेंट जारी कर एलान कर दिया कि वो दोनों मिच्वल तरीके से तलाग ले रहे है जब से इशा भारत तख़दानी से अलग हुई है तब से जब भी वो स्पॉर्ट होती थी तो उनके चहरे से अपना घर तूबने का दख साप छलगता था पर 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 ईशा देवल को जब हाली में फैपराजी ने अपने कैमरों में कैद किया तो वो तलाग के बाद पहली बार काफी खुश दिखाई दी ईशा के चहरे की चमक ने लोगों का ध्यान अपनी तरफ खीछी लिया ये चमक बता रही थी कि जरूर कुछ नया हुआ है लाइफ में इनके इस चमक ने इस बात की तरफ में इशारा कर दिया कि उनकी लाइफ में नए दोस्त की एंट्री हो चुकी है जिसने उनके गमों पर मरहम की तरह काम किया है दरसल इशा देवल को मुंबई में उनके पैट डॉग कीकू के साथ स्पॉट किया गया इस दोरान धर्मेंद्र की बेटी की चहरे की खुशी देखते ही बन रही थी उन्होंने अपने पालतू डॉग के साथ पैपराजी को हसते हुए पोजस भी दिये जो की अब सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रही है एनिवेस तिल नाव नोबडी नोज वो इस दा मिस्ट्री मैंद्र बट इशा के चहरे की चमक तो वापस आ गई न एड़ एंड बस आपकी खुशी मैटर करती है बाकी ऐसे ही लेटस दियूस से अपडेटेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें श्रेश्ट भारत को श्रेश्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेश्ट भारत